हेलो दोस्तों, क्या आप जायके की सवारी के लिए तैयार हैं? आज हम बनाने जा रहे हैं केले की वेजिटेबल मछली और हम उम्मीद करते हैं कि ये रेसिपी भी आपको पहले की रेसिपीज़ की तरह ही पसंद आएगी। तो एक सब्सक्राइब एंड लाइक तो बनता है यार, और इसे अपनी family members and social media पे ज़रूर शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं फिर। सबसे पहले हमने लिया है एक टीस्पून राई, एक गांठ लहसुन, एक इंच अदरक और तीन से चार हरी मिर्चें। तो अब हम अदरक, लहसुन, मिर्च और राई का मसाला हम सिलो बटने पे पीस लेते हैं। आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन सिल के स्वाद की बराबरी संभव नहीं है, तो इसीलिए हम इसे सिल बटने पे ही पीसेंगे। सिल बटने से पुराने ज़माने का स्वाद भी ताज़ा हो जाता है। और ये देखिए हमारा मसाला रेडी हो चुका है। इसकी खुशबू से ही आपको पता चल जाएगा कि क्या फ़र्क होता है सिल बटने की पिसाई में और मिक्सी की पिसाई में। तो चलिए अब अपने केलों को हम इससे मैरिनेट कर लेते हैं। अब चल के केलों को छील लेते हैं। केलों को तभी छीलिएगा जब इन्हें मैरिनेट करना हो, वरना पहले से छील के रखने पे ये काले पड़े आते हैं। केलों से छिक्कल उतारने के बाद अब बस बीच से इन्हें सिमेट्रिकली दो बराबर पीसेस में काट लेंगे। बस इतने पीस काफ़ी हैं और इसी तरीके से सभी को काट लेते हैं। इस तरीके से हमने अपने केलों के पीसेस को काट लिया है। यहीं से आप समझ सकते हैं कि मछली की शेप बन के आएगी। चलिए अब चलते हैं इन्हें मैरिनेट करने की तरफ। मैरिनेट करने के लिए हमने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, अदरक, लहसुन, राई और हरी मिर्च का पेस्ट जो हमने अभी सिल बटने पे पीसा है, वन टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल। आप इसमें मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ कीजिएगा क्योंकि उसका स्वाद बिल्कुल अलग होता है और बहुत अच्छी सुगंध आपको देगा। मैरिनेट करने के लिए केले के पीसेस में सबसे पहले मिलाएंगे हल्दी, पिसा धनिया, पिसी लाल मिर्च, एक स्पून पेस्ट जो हमने पहले से रेडी करा हुआ है, एंड लास्ट में मस्टर्ड ऑयल। और इसे अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेते हैं जिससे पूरा मसाला सभी केले के पीसेस पे मिक्स हो जाए। अब इसमें ऐड करते हैं नमक स्वाद अनुसार एंड एक टेबलस्पून बेसन। बेसन इसे क्रिस्पी बनाने में हेल्प करेगा। और फिर सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये मैरिनेट होकर रेडी हो चुका है। इन्हें 10 मिनट रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं और फिर इसके बाद इन्हें फ्राई करेंगे। अब हमने कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल को गर्म कर लिया है। फ़िश की जितनी भी प्रिपरेशन होती है सभी की सभी मस्टर्ड ऑयल में होती है, तो इसलिए इसमें आप मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करें। उधर हमारे 10 मिनट हो चुके हैं, तो चलिए फ़िश को हम गर्म ऑयल में अब फ्राई कर लेते हैं।
एक एक करके ही हम अपनी सभी फिशेस को इसके अंदर ड्रॉप करते हैं। इन्हें अलट पलट लेते हैं, जिससे ये दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएं। हम इन्हें लो फ्लेम पे तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये हल्की सी ब्राउन ना हो जाएं। अगर इन्हें आप लो फ्लेम पे नहीं फ्राई करेंगे तो ये अंदर से कच्ची भी रह सकती हैं। आप इसे चाहें तो स्नैक्स में भी ले सकते हैं। फ़िलहाल हम इन्हें कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं एक एक करके। और इसी तरीके से हम बाकी सभी पीसेस को भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। सभी केले के पीसेस हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम चलते हैं और बनाते हैं इसका मसाला। इसका मसाला बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है दो बड़े साइज़ के प्याज का पेस्ट, तीन मीडियम साइज़ टमाटर का पेस्ट, बचा हुआ मसाले का पेस्ट, वन टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ, थोड़ी सी कसूरी मेथी, वन टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसका मसाला उसी कढ़ाई में बनाएंगे जिस कढ़ाई में हमने पहले केले के पीसेस को फ्राई किया था। उसमें हमने दो टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल लिया है। अब इसमें ऐड करते हैं हम लोग प्याज का पेस्ट और इसे अच्छे से पका लेंगे। और अब हमारा प्याज का मसाला ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट और बाकी मसाले। और इन्हें हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और जब तक इसमें से तेल अलग ना हो जाए इसे कुक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मसाला भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे हम लोग नमक। नमक डालते टाइम इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि आपने पहले भी नमक ऐड किया हुआ है। और इसमें ऐड करेंगे हम लोग पिसा गरम मसाला और इन्हें भी अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करते हैं हम लोग अपने केले के पीसेस, सॉरी मछली के पीसेस, और अच्छे से उसमें हम मसाले को मिक्स कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बट हम इसको ग्रेवी का बना रहे हैं तो इसमें ऐड करते हैं हम लोग आधा कप पानी और यहीं पे हम थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल के इसे गाढ़ा होने के लिए छोड़ देते हैं। और इसे अब हम ढक्कन से ढक के पाँच मिनट तक पकने के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब ढक्कन हटा के देखते हैं।
हम्म तो रेडी है स्वादिष्ट bananafish करी। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये लीजिए, तैयार है हमारी केले की मछली की सब्जी, यानी कि bananafish करी। इसे आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए क्योंकि ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। जल्द ही मिलेंगे दोबारा जायके की सवारी में एक नई रेसिपी के साथ में। नमस्ते।